पूरा देश जो है वो हिमाचल परदेश की आर्थिक सिती को देख करके चिंतित है और हम सब लोग भी उसमें शामिल है मैं हरान हो रहा हूं मुख्य मंत्री के बार-बार इस तरह के वक्तव्य से सुभा कहते हैं कि परदेश बहुत गंभीर आर्थिक संकट के दौर में से गुजर रहा है और शाम को कहते हैं कि आर्थिक संकट है नहीं हम जो है हिमाचल पर्देश में फाइनेसर डिसिप्लीन की बात कर रहे हैं लेकिन आज मैंने उन्हें पॉंट आफ ओडर जब अधैक्ष महादेजी से पूछा कि हमने 67 नियम 67 के अंतरगत स्थागन प्रस्ताव दिया था विधान साबा के अंदर क्यूंकि कर्मचारियों को सैलरी नहीं मिली कर्मचारियों के अलाबा पैंशनर्स को पैंशन नहीं मिली आज सब्टेंबर की चार तारिक बीट गई है इस पर मुख्यमंत्री जवाब देने के लिए खड़े हुए पहले कहने लगे मैं जवाब देना चार रहा हूं और बाद में कह रहे हैं कि मैं स्टेटमेंट दे रहा हूं हरानी इस बात को ले करके है कि दो वर्ष का कारेकाल हिमाचल पर्देश्ट में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार का होने जा रहा है अब भी जो भी जहां इनकी विफलता होती है नाकाम्याबी होती है वहां दोश पूरव सरकार को दिया जाता है और केंद्र सरकार को दिया जाता है हमारे समय में भी इस तरह से हलात बहुत ज़्यादा ऐसे नहीं थे कि आर्थिक दिश्टी से हिमाचल बहुत मजबूत था लेकिन फिर भी हमने उस जिमयवारी को समझा और उस जिमयबारी का निर्भहन किया बतार मुख्य मंत्रे, बतार फानेस मिनिस्टर हमने समय पर सैलरी दे, समय पर पैंशिन दी और डिये की किस्ते जारी की एरियर्स थे उसमें बहुत सारे नाशी दी पैंशन जो भोगी है उनके बिल बहुत सारे पैंडिंग थे करमचारियों के जो हॉस्पीटल के जो रिंबर्समेंट के वो भी पैमेंट की लेकिन आज की तारीक में हम सिर्फ इतना ही जानना चाहते थे मुक्यमंति से कि आप तारीक तो तैद क कर दिए कि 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 दारीक को कि करमचारी रोज अना अपने मोवाइल पर मेसेज देख ल يए पैंशन आयी के न्यागी तो उसके लिए निरधारित कर दो अज मुक्यमंतिन सविकार क्यों नहीं कर रहें विकास के तमाम सारे कारे बंद कर दिये और जितनी जनहित की जोजना है थी उन सब को बंद कर दिया पेंशनर्स और कर्मचारियों को सेलरी और पेंशन देने के लिए आज की तारिक में इस परकार के जो हलात बने निश्चित रूप से ये चिंता का विश्य है और पूरे देश भर में हिमाचल परदेश की आर्थिक स्थितिक खराब है इस बात को लेकर के इतनी गंभीर चर्चा चली हुई है पुरा देश पूछ रहा है कि आखिरकार हिमाचल परदेश में दो मिने की दो साल की सरकार कॉंग्रेस पार्टी की सरकार ने आखिरकार ऐसा क्या किया ये सारी गारंटियां जो वादे किये थे जो commitment की थे इनने सत्ता में आने के लिए आज कह रहे हैं कि हमको free वी से बचना चाहिए लेकिन सत्ता में तुम आए ही इस बज़ा से हैं क्योंकि आपने लोगों को जूटे आश्वाशन जूटी गारंटिया दे करके लोगों को गुम्रा किया था हरानी की बात है आवशक्ता 2000 क्रोड पे की और वो कह रहे हैं कि 2 क्रोड बचाएंगे 3 क्रोड बचाएंगे ठीक है वो भी बचाएं उसमें हमें कोई आपति नहीं है वो उनको करना चाहिए यह हमने भी की हैं ऐसी चीजे और खास्त और से जो जो बैयाज की लाइबिलिटी इस परकार की फानेशल लाइबिलिटी उनको करने के लिए लेकिन फिर भी उसके बावजूद जवाब तो यहां बनता है उनका देना कि 2000 क्रोड रुपए अगर वो दे पाएंगे तो सिर्फ एक ही वज़ा है उसमें कि revenue deficit grant जो है वो 5 तारी 6 तारी को मिलेगी उस पैसे से दे पाएंगे और उसके बावजूद भी ट्रेजरी से यह साड़े 700 क्रोड रुपए ओवर ड्राप्ट करेंगे जो limit है उस limit के मादिम से लोन लेंगे तब 1200 क्रोड रुपए से सिर्फ सैलरी देने की सिती में हो पाएंगे उसके बाद 10 तारी के बाद मुझे लगता है कि यह pension देने के लि इसके बाद भूपाएगा यहनिके आप इस बात को मान के चलिए कि पूरा का पूरा हिमाचल अधारित हो गया है केंदर पर केंदर का रडी का पैसा है रेवनीडेफिसिट करेंट का पैसा आएगा तो साल्डी दे पाएंगे और केंदर से सेंटर टैक्सिस का शेर आएगा यह संकत मुझे लगता है कि बहुत गंभीता की और बढ़ रहा है यह चिंता का विश्य है उसका प्रीवी इसका बहुत बड़ा कारण है बहुत बड़ा कारण